दोस्तों, क्या आपको पता है, पपीता ही नहीं बल्कि पपीते की पत्तियाँ भी हमारे हेल्थ के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी हैं। चाहे पपीते के बीज हों, चाहे हो पपीते की ताज़ी ताज़ी पत्तियाँ। आज मैं बताऊँगी दोस्तों कि पपीते की पत्तियों को लेने का क्या सही तरीका है, किस बीमारी में हमें किस तरह से इसका सेवन करना चाहिए। गुणों का भंडार है दोस्तों, जिन्हें खून की कमी है, जिन्हें एनीमिया की शिकायत है दोस्तों, उन्हें भी पपीते की पत्तियों का रस ज़रूर लेना चाहिए। आप चाहें तो इसकी पत्तियों को धोकर, कुचलकर इसका रस निकाल सकते हैं। 10 ml इसका रस लेंगे, खून की कमी नहीं होगी। इसके अलावा जो पपीते की पत्तियों का रस होता है दोस्तों, सबसे गंभीर माने जाने वाली बीमारी कैंसर की कोशिकाओं को भी बढ़ने से रोकता है। डेंगू की तो रामबाण दवा है दोस्तों। डेंगू के समय जो हमारे शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या जो तेज़ी से गिरने लगती है, उसे तेज़ी से बढ़ाने का काम करता है पपीते की पत्तियों का रस। खून को गाढ़ा होने से बचाता है, खून के थक्के बनने को रोकता है दोस्तों, और हमको कई बीमारियों से बचाता है, हमारे लीवर को डैमेज होने नहीं देता। खासकर जब डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया के समय हमारे शरीर में ये जो परेशानी होने लग जाती है, प्लेटलेट्स की जो संख्या है वो तेज़ी से गिरने लगती है दोस्तों, उस समय पपीते की पत्तियों का रस बहुत फ़ायदेमंद है। चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे बुजुर्ग व्यक्ति हों, आप सप्ताह में दो बार, तीन बार भी यदि पपीते की पत्ती का रस लेते हैं ना दोस्तों, तो आप देखेंगे डेंगू के इन्फेक्शन से या मलेरिया या चिकनगुनिया के इन्फेक्शन से तुरंत ही राहत मिलेगी। और साथ ही साथ इसकी पत्तियों का रस लेने से जिन लेडीज़ को पीरियड्स के समय बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, उन्हें भी इसका रस ज़रूर लेना चाहिए। 10 एम एल, 10 एम एल से ज़्यादा आपको नहीं लेना है, सप्ताह में दो बार ही आपको इसे लेना है। हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को को बढ़ाने का काम करता है पपीते का रस। और साथ ही साथ दोस्तों, इसका रस लेने से हमारे शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या तेज़ी से बढ़ती है। सर्दी जुकाम से लड़ने से से भी यह मददगार होता है। सर्दी जुकाम कफ की समस्या को बहुत तेज़ी से रोकता है पपीते की पत्तियों का रस। बहुत से लोग इसे कुचल कर इसका रस बनाते हैं। बहुत से लोग इसकी पत्तियों को धोकर, तोड़कर, बारीक बारीक काट कर, पानी में उबाल कर भी इसका रस पीते हैं। जिन लोगों को टाइम नहीं दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास जीवन में बिल्कुल टाइम नहीं, इतनी बिजी लाइफ होती है, नहीं बना सकते रस कि पपीते की पत्ती को हम धो रहे हैं, बारीक काट रहे हैं, कुचल रहे हैं, फिर रस को छान रहे हैं। वे केवल एक छोटी सी कोमल ताज़ी पत्ती को अगर चबा चबा कर खा लेते हैं, ऊपर से पानी पी लेते हैं, तो भी उनके शरीर में इसका जो फ़ायदा है वो उन्हें पूरा मिलेगा। चाहे डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया के इन्फेक्शन से बचाएगा, कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकेगा, खून की कमी को दूर करता है इसका रस। तो रस बनाने के लिए यहाँ पर मैंने केवल एक पत्ती ली है, बढ़िया अच्छा काट के धोकर इस तरह से कुचल लिया है। आप चाहें तो मिक्सी के जार में भी डालकर इसका रस बना सकते हैं, परंतु बहुत ज़्यादा नहीं पिया जाता है, सिर्फ टेन एम एल पीना है।
इसके अलावा इसकी पत्तियों को अगर आप दांत खाज खुजली में लगाते हैं ना दोस्तों, उससे भी राहत मिलती है। एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं पपीते की पत्तियों के रस में। जिन लोगों का बाल उम्र से पहले सफ़ेद होने लगा है, वे इसकी कुछ पत्तियों को तेल के साथ पकाकर यदि बालों पर लगाते हैं तो सफ़ेद बालों की समस्या भी दूर होती है। तो आप इसकी पत्तियों का रस, वैसे थोड़ा सा इसका रस कसैला सा होता है, परंतु कोई बात नहीं, दवाई के जैसे आप लोग पी सकते हैं, दस एम एल ही पीना है। इसके अलावा जो लोग रस को नहीं पीना चाहते हैं, वे दो से तीन पत्तियों को धोकर कुचल लें, अच्छी तरह से कुचल लें या काट लें, तोड़ लें और पानी में उबाल कर छान कर भी आप उसे पी सकते हैं। तो मैंने भी इसकी पत्तियों को धो लिया, एक गिलास पानी डाला है, गैस चालू कर दिया है और पानी को रख दिया है उबलने। जितना अच्छा पानी उबलेगा ना दोस्तों, पानी में इसके सारे पोषक तत्व, पपीते के पत्ते के सारे पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट्स इस पानी में आ जाएंगे। आप चाहें तो रस की जगह इस पानी को भी पी सकते हैं, इतनी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है दोस्तों। आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा मुहासे की समस्या है, ज़रूर लें। पिंपल के बढ़ने से राहत मिलेगी, मुहासों का बढ़ना रोक देता है इसका रस। और जिन्हें भूख नहीं लगती उनके लिए बहुत फ़ायदा फ़ायदेमंद है दोस्तों। भूख अच्छी लगती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर होती है। सबसे गंभीर माने जाने वाली बीमारी कैंसर, सर्वाइकल कैंसर हो, ब्रेस्ट कैंसर हो, लीवर या लंग का कैंसर हो दोस्तों, उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है पपीते की पत्तियों का रस। तो ये पूरा फल ही बहुत उपयोगी है दोस्तों। इसकी पत्तों का अभी मैंने फ़ायदा बताया, आगे वीडियो में मैं इस फल के फ़ायदे बताऊंगी, साथ ही साथ इस फल के अंदर जो बीज निकलता है, जो सीड्स निकलता है दोस्तों, उसके भी मैं फ़ायदे आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो अभी तो मैंने आपको रस बनाना बता दिया है, आप चाहे पानी में उबाल कर लें, आप इसे कुचल कर लें या एक पत्ती को चबा कर भी खाएं। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं दोस्तों, वे भी इसका ज़रूर इसे खाएं। पपीता खाने से हमारा मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और जब हमारा डाइजेशन अच्छा होता है, हमारा हाजमा अच्छा होता है दोस्तों, तो हमारे शरीर से कई बीमारियां अपने आप ही दूर हो जाती हैं, क्योंकि बहुत सी बीमारियां हमारी पेट से जुड़ी रहती हैं। तो ये एक ऐसा जादुई फल है दोस्तों जो कि आपको वज़न को कम करने में भी बहुत मदद करेगा। और साथ ही साथ दोस्तों स्वाद में भी अच्छा लगता है, मीठा सा होता है, नारंगी रंग का ये जो फल होता है, पोषक तत्वों का भंडार है, इतने सारे इसमें विटामिन और मिनरल होते हैं दोस्तों। तो पपीते को ज़रूर खाएं, सप्ताह में तीन बार चार बार ज़रूर खाना चाहिए। किसी भी फल को हमको हमें लगातार नहीं खाना चाहिए, बीच-बीच में आप लोग गैप करते रहें और इसे खाते रहें। तो वीक में तीन से चार बार आप इसे ज़रूर खाएं। और जो प्रेग्नेंट लेडी है दोस्तों, उन्हें पपीते को नहीं खाना चाहिए। और साथ ही साथ पपीता खाने से कई बीमारियां दूर होती हैं दोस्तों, हार्ट अटैक का खतरा भी कम हो जाता है, डाइजेशन अच्छा होता है, कब्ज़ की समस्या दूर होती है, बवासीर की समस्या दूर होती है। और इस तरह से मैंने पपीते के फल को काट लिया। कभी-कभी हम लोग काटते हैं तो बहुत सारे बीज निकलते हैं, सीड्स निकलते हैं, परंतु कई बार पपीता काटते हैं तो बिल्कुल भी बीज नहीं निकलते हैं। आज आप देख सकते हैं एक भी बीज नहीं निकला, सीड नहीं निकला है, सीड्स। वैसे मैं जब भी पपीते के सीड्स निकलते हैं दोस्तों, उन्हें मैं हमेशा धोकर सुखाकर स्टोर करके रखती हूँ, क्योंकि पपीते के बीज भी बहुत फ़ायदेमंद है। और पपीते का जो पपीते का फल दोस्तों जितना ज़्यादा हमारे सेहत के लिए फ़ायदेमंद है, उससे कई गुना ज़्यादा हमारे सौंदर्य के लिए फ़ायदेमंद है। आपने देखा होगा बहुत से ब्यूटी प्रोडक्ट होते हैं जिसमें लिखा रहता है पपीता, पपाया युक्त लिखा रहता है। आपने देखा होगा कि इसमें पपीता है इंग्रेडिएंट जब हम लोग पढ़ते हैं, चाहे आप फेस पैक ले लें, फेस मास्क ले लें, या फिर आप किसी भी तरह का कोई ब्यूटी प्रोडक्ट लें, पपीते का इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है। जिसके चेहरे पर झाइयाँ हैं, पपीते के छिलके को थोड़ी देर आप अपने चेहरे पर रगड़ लें, 10 मिनट तक रहने दें, पुराने से पुराना पिगमेंटेशन, चेहरे के दाग धब्बे, सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। पपीते में भरपूर मात्रा में विटामिन ए होता है, हमारे आंखों की रोशनी को तेज करता है। जिन्हें चश्मा लगा है उनका चश्मा भी हट जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अब हम देखते हैं पपीते के बीजों के क्या फ़ायदे हैं। ये बीज आप देख रहे हैं, मैं हमेशा जब भी बीज निकलते हैं इन्हें सुखाकर रखती हूँ। किसी किसी पपीते में तो ढेर सारे बीज निकलते हैं, परंतु किसी में नहीं निकलते हैं। तो जब भी आपके पास बीज निकले आप इन्हें सुखाकर रख लें। चार से पांच बीजों को खाना है, चबा चबा कर खा सकते हैं, आप शहद के साथ मिलाकर खा सकते हैं। आपको चबाना पसंद नहीं है, आप इसके बीजों को ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाकर वन फोर्थ टी स्पून पाउडर खा सकते हैं, ऊपर से गर्म पानी पी सकते हैं, या वन फोर्थ टी स्पून पपीते के बीजों का पाउडर और शहद को मिलाकर भी खा सकते हैं। लीवर से जुड़ी हुई सारी परेशानी दूर होती, चाहे लीवर का इन्फेक्शन हो दोस्तों, चाहे कब्ज़ की, बवासीर की परेशानी हो। बच्चों को पेट में यदि कीड़े हो जाते हैं, कीड़े की समस्या है, तब भी आप इन बीजों को दो से तीन बीजों को दे दें। तो आप इसे जैसे गोली खाते हैं ना, हम लोग दवाई खाते हैं, गोली को निगलते हैं, वैसे भी आप इन तीन से चार बीजों को निगल सकते हैं, पाउडर के रूप में ले सकते हैं या चबाकर खा सकते हैं। तो दोस्तों आप इसे ज़रूर ट्राई करें, पेट दर्द से भी ये राहत दिलाता है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।